लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी के शीर्ष नेताओं का बिहार दौरा लगातार जारी है। पहले पीएम मोदी बीते दिन 2 मार्च को बिहार दौरे पर आए थे और अब 6 मार्च को दोबारा आने वाले हैं। वहीं दूसरी ओर 9 तारीख यानी कि 9 मार्च को केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah Bihar आने की तैयारी में है। ऐसे में बीजेपी के शीर्ष नेताओं के इन दौरे को लेकर बिहार की सियासत में हलचल तेज हो गई है। न सिर्फ बयानबाजियां बल्कि इसके सियासी कई मायने भी लोगों द्वारा निकाले जा रहे हैं। दरअसल केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री Amit Shah 9 March को पटना पहुंचेंगे। प्रदेश में एनडीए सरकार बनने के बाद वे पहली बार बिहार दौरे पर आने वाले हैं। Amit Shah अपनी बिहार यात्रा के दौरान ओबीसी वोट बैंक को साधने की तैयारी में होंगे। Amit Shah अपनी बिहार यात्रा के दौरान पटना के पालीगंज में बीजेपी प्रदेश ओबीसी मोर्चा की ओर से आयोजित ओबीसी महासम्मेलन में बतौर मुख्य अतिथि भाग लेने वाले हैं, जिसे लेकर वे काफी ज्यादा तैयारी के साथ इस बार बिहार आएंगे। इस सम्मेलन का उद्देश्य ओबीसी को एकजुट करना होगा। बता दें कि इस यात्रा से जाहिर है कि अब बीजेपी में ओबीसी वोट बैंक को लेकर हलचल तेज हो गई है। बताते चले कि बिहार में अभी डबल इंजन की सरकार है और इस बीच बीते दिन देश के प्रधानमंत्री पीएम मोदी भी बिहार आ चुके हैं और एक बार फिर बिहार में बीजेपी के शीर्ष नेता Amit Shah आने वाले हैं और इसको लेकर कई सियासी मायने जो हैं वो निकाले जा रहे हैं। इस रैली की तैयारी के लिए भाजपा कमर कस चुकी है। Amit Shah की रैली को सफल बनाने के लिए भाजपा ने अपने सभी कमेटियों को निर्देशित करते हुए जी जान लगाने के लिए कह दिया है। तो ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि बिहार जो इस बार सियासत के मायने में मेन रोल में नजर आ रहा है, तो Amit Shah के इस दौरे के बाद क्या कुछ बदलाव देखने को मिलता है, क्योंकि जब भी Amit Shah Bihar दौरे पर आते हैं तो बिहार की राजनीति में कुछ उठा पुटक जरूर देखने को मिलता है। क्योंकि जब भी Amit Shah Bihar आते हैं तो बिहार की सियासत के साथ ही देश की सियासत में काफी कुछ बदलाव वो लेकर जरूर आते हैं।